सो गाइस, पोको जल्द लॉन्च करेगी अपनी poco f5 series को इंडियन मार्केट के अंदर। इस सीरीज में आपको दो स्मार्टफोन देखने को मिलेंगे, poco f5 और poco f5 pro। दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करेंगे Poco f5 5G smartphone की कंफर्म स्पेसिफिकेशन, क्योंकि ये वाला स्मार्टफोन चाइना में लॉन्च किए गए Redmi k60e का rebrand वर्जन होने वाला है इंडियन मार्केट के अंदर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करेंगे Poco F5 5G smartphone की confirm specification and expected price की, और बात करेंगे कब तक लॉन्च किया जाएगा Poco f5 को इंडियन मार्केट के अंदर। तो दोस्तों जानकारी के लिए बने रहिए वीडियो में एंड तक। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ जा करके अभी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि आपको लेटेस्ट स्मार्टफोन के रिगार्डिंग लेटेस्ट न्यूज़ कंटिन्यू मिलती रहेगी। तो चलिए गाइस शुरुआत करते हैं अपनी वीडियो की। दोस्तों सबसे पहले बात करेंगे Poco F5 5G smartphone के बिल्ड क्वालिटी की। तो प्लास्टिक के बैक के साथ प्लास्टिक का मिडिल का फ्रेम मिलेगा और फ्रंट मिलेगी आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास विक्टस की प्रोडक्शन। जी हाँ, कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास विक्टस की प्रोडक्शन के साथ आएगा Poco F5 5G smartphone. यहाँ पर आपको बिल्ड क्वालिटी से बिल्कुल भी शिकायत नहीं आएगी। डिज़ाइन के बारे में भी कुछ भी कंफर्म नहीं है, लेकिन पोको की ब्रांडिंग के साथ आएगा तो पोको का ही नॉर्मली यहाँ पर डिज़ाइन देखने को मिलेगा। दोस्तों बात करते हैं फ़ोन के डिस्प्ले की, तो डिस्प्ले मिलेगी आपको 6.67 इंचेस की 2K resolution के साथ सैमसंग की E4 super AMOLED display, वो भी OLED display देखने को मिलेगी। डॉल्बी विजन की सपोर्ट मिल जाएगी, HDR10+ की सर्टिफिकेशन मिल जाएगी और यहाँ पर मिलने वाली आपको 10 बिट कलर डिस्प्ले। जी हाँ, कलर काफ़ी पंची और कलर काफ़ी शार्प होने वाले हैं। डिस्प्ले की बात करें तो कंटेंट वॉच करने जैसे नेटफ्लिक्स प्राइम वीडियो का मजा खूब लेने वाले हैं। यहाँ पर आपको कंटेंट वॉचिंग में बिल्कुल भी शिकायत नहीं आएगी और नहीं आएगी गेमिंग करने में, क्योंकि यहाँ पर मिलेगा आपको वन ट्वेंटी गीगाहर्ट्ज़ का हायर रिफ्रेश रेट का एक्सपीरियंस, अल्ट्रा स्मूथ होने वाला है एंड फोर एट्टी गीगाहर्ट्ज़ का टच सैम्पलिंग रेशो गेमिंग के लिए तो काफ़ी बढ़िया डिस्प्ले मिलने वाली है। यहाँ पर आपको शिकायत नहीं आएगी। अगर बात करें ब्राइटनेस की, तो यहाँ पर मिलने वाली है आपको ट्वेल्व हंड्रेड निट्स की peak brightness, indoor outdoor visibility काफ़ी अच्छी होने वाली है। यहाँ पर आपको ब्राइटनेस में बिल्कुल भी शिकायत नहीं आएगी। कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास विक्टस की फ्रंट में आपको प्रोटेक्शन मिलने वाली है। ओवरऑल डिस्प्ले काफ़ी अच्छी मिलने वाली है, डिस्प्ले से आपको शिकायत नहीं आएगी। यहाँ पर मिलेगी आपको साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर की सपोर्ट और फेस अनलॉक मिलेगा सिक्योरिटी के तौर पर। आउट ऑफ बॉक्स आपको एंड्रॉइड वर्जन 12 और M I U I thirteen version देखने को मिलेगा। ब्लूटवेयर होंगे जिन्हें आप ईजिली अनइंस्टॉल कर पाएंगे, तो यहाँ पर आपको शिकायत नहीं आने वाली। तो दोस्तों अब बात करते हैं फोन के मेन पार्ट यानी कि उसकी परफॉर्मेंस की। तो परफॉर्मेंस में मीडियाटेक की तरफ से एक पावरफुल गेमिंग चिपसेट देखने को मिलेगी। मीडियाटेक डायमेंसिटी 8200 वाली चिपसेट मिलेगी आपको, जो कि 4 नैनोमीटर फैब्रिकेशन में बनी हुई चिपसेट है, एक पावरफुल गेमिंग चिपसेट है। यहाँ पर आपको परफॉर्मेंस में बिल्कुल भी शिकायत नहीं आने वाली। सीपीयू परफॉर्मेंस की बात करें 3.1 गीगाहर्ट्ज़ की पीक क्लॉक स्पीड मिलने वाली है। सीपीयू परफॉर्मेंस भी काफ़ी तगड़ी मिलने वाली है। यहाँ पर आपको परफॉर्मेंस है बिल्कुल भी शिकायत नहीं आएगी, काफ़ी अच्छी गेमिंग करने वाले हैं इस स्मार्टफोन के अंदर।
फ़ोन में ग्राफिक्स की बात करें तो R Mali G six ten M C six graphics मिलने वाली है। तो ग्राफिक्स से रिलेटेड जो भी टास्क होंगे आप इजीली निपटा पाएंगे। यहाँ पर आपको ग्राफिक्स में बिल्कुल भी शिकायत नहीं आने वाली। L P D D R five version वाली रैम और U F S three point one version वाली स्टोरेज सपोर्ट देखने को मिलेगी। तो ओवरऑल परफॉर्मेंस काफ़ी तगड़ी मिलने वाली है, परफॉर्मेंस से आपको शिकायत नहीं आएगी। तो दोस्तों अब बात करते हैं फ़ोन के कैमरा सेटअप की। तो ट्रिपल ईयर कैमरे का सेटअप मिलेगा आपको बैक में। फोर्टी एट मेगा पिक्सल का मेन सेंसर होगा विद ओ I S की सपोर्ट भी देखने को मिलेगी, यानी कि ultra clear picture video recording and photo देखने को मिलेंगे। यहाँ पर एट मेगापिक्सल का ultra wide and two megapixel का यूजलेस माइक्रो लेंस देखने को मिलेगा एंड फोर के में वीडियो रिकॉर्डिंग कर पाएंगे। ओवरऑल कैमरा काफ़ी अच्छा मिलने वाला है एंड ट्वेंटी मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिलेगा, टेन एट्टी पिक्सल पर वीडियो रिकॉर्डिंग कर पाएंगे। डुअल स्टीरियो स्पीकर मिल जाएंगे हाई रेजिस्टेंट ऑडियो सर्टिफिकेशन के साथ, I R blaster मिल जाएगा, Bluetooth फाइव पॉइंट थ्री मिल जाएगा, वाईफाई सिक्स मिलेगा, वो भी dual band N F C supported होने वाला है ये स्मार्टफोन। तो दोस्तों बात करते हैं फ़ोन के बैटरी डिपार्टमेंट की। तो यहाँ पर मिलेगी आपको five thousand five hundred M H की बैटरी और बैटरी को चार्ज करने के लिए मिलेगी 67 वाट फास्ट चार्जिंग की support USB type C port के साथ, यानी कि ओवरऑल बैटरी डिपार्टमेंट काफ़ी अच्छा मिलने वाला है। यहाँ पर आपको बैटरी से शिकायत नहीं आएगी। तो दोस्तों बात करते हैं फ़ोन के लॉन्चिंग डेट की। तो इंडिया में पोको एफ सीरीज फरवरी के एंड या फिर मार्च के फर्स्ट वीक में लॉन्च की जाएगी। अगर एक्सपेक्टेड प्राइस की बात करें तो तीस से बत्तीस हज़ार के बीच में प्राइस देखने को मिलेंगे Poco F five five G smartphone के। तो दोस्तों कैसी लगी वीडियो कमेंट्स करके जरूर बताइए। आज की इस वीडियो में इतना ही, कल फिर मिलेंगे एक और नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए thank you watching this video. जय हिंद।